हेलो माय डियर स्टूडेंट्स आज हम करेंगे Worksheet नंबर 151 जो कि है दिनांक 22 जनवरी 2021 के लिए। आज की Worksheet का सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स और यह Worksheet है class फिफ्थ के लिए। यहाँ आप अपना सेक्शन लिखेंगे, यहाँ अपना नाम और यहाँ अपने टीचर का नाम। आज की Worksheet का नाम है Metro ki swari। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। अंशु अपने दादा दादी को अखबार पढ़कर सुना रही थी। उसने Metro में यात्रा करने के बारे में एक खबर पढ़ी कि कोरोना महामारी के चलते Metro में यात्रा करते हुए मास्क लगाना, दो गज की दूरी का पालन करना और चिन्हित स्थान पर ही बैठना या खड़े होना होगा। जब तक अत्यंत आवश्यक न हो Metro में यात्रा न करें। हमें हमेशा कोविड के संदर्भ में आवश्यक दिशा निर्देशों का पालन करना चाहिए। दादी जी ने कहा, अंशु, मैं तुमसे Metro यात्रा से संबंधित कुछ सवाल पूछती हूँ। देखते हैं कि तुम इन इन्हें कौन से तरीके से हल करती हो। आइए आप भी अंशु के साथ इन प्रश्नों को हल करें। तो ये कुछ प्रश्न हैं जो दादी ने अंशु से पूछे। Metro से संबंधित हैं, ये हैं पांच प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, यदि एक कोच में 20 लोग यात्रा करें और लगभग 160 लोग एक बार में यात्रा करते हैं तो कितने डिब्बों वाली Metro चलानी होगी? तो बच्चों देखो, कुल यात्री 160 हमें बताए गए हैं। अब एक कोच में 20 यात्री आते हैं, मतलब हमें 160 लोगों को 20-20 के ग्रुप में बांटना है। 20-20 के ग्रुप मतलब डिब्बे। ये एक डिब्बा, ये Metro का एक डिब्बा, ये ऐसे ऐसे करके आपको 160 लोगों को 20-20 के ग्रुप में बांटना है और बताना है कितने ग्रुप होंगे, मतलब कितने डिब्बे होंगे, कितने कोच होंगे। बांटना मतलब हमें भाग करना पड़ेगा। कुल यात्री 160, एक कोच में यात्रियों की संख्या 20, कुल डिब्बों की संख्या 160 को 20 से भाग कर देंगे, क्योंकि 105 हमारे पास कुल यात्री हैं 160 और 20-20 के ग्रुप में बांटना है तो 20 से भाग करेंगे और हमारा उत्तर आ जाएगा कि कितने ग्रुप बनेंगे और उसी का मतलब है कितने डिब्बे होंगे। तो इस तरह से ये प्रश्न करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड, यदि एक दिन में नीली लाइन Metro में 4352 यात्रियों ने यात्रा की है, पीली लाइन में 3596 यात्रियों ने और गुलाबी लाइन पर 5986 यात्रियों ने यात्रा की है। तो कुल कितने यात्रियों ने इस, इन तीनों लाइनों की Metro पर यात्रा की है? तो ये तो बड़ा ही आसान है, आपको कुल निकालना है मतलब जमा करना है। इस तरह से आप लिखकर और इनको जोड़ देंगे और आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट, यदि गुलाबी लाइन पर 6528 यात्रियों ने यात्रा की है, जिनमें से 4699 यात्री पुरुष व बच्चे थे, तो महिला यात्रियों की संख्या कितनी होगी? इसमें क्या करना है बच्चों, आपको बताया गया है गुलाबी लाइन के बारे में। गुलाबी लाइन पर कुल यात्री अगर 6528 हैं और फिर आगे ये बताया गया है कि इन यात्रियों में से 4699 पुरुष और बच्चों की संख्या है, तो बताओ महिलाएं कितनी हैं? तो ये भी आसान है, कुल में से पुरुष और बच्चों की संख्या अगर आप घटा देंगे तो महिला यात्रियों की संख्या पता लग जाएगी। तो ये भी आप करके देखें और फिर अपना आंसर चेक करें। नेक्स्ट, यदि एक दिन 256 यात्री राजीव चौक से कुतुब मीनार तक जाते हैं, कितने यात्री? 256, 256। और राजीव चौक से कुतुब मीनार तक का किराया चालीस रुपये है। कितना है? चालीस। यात्री कितने थे? 256 और एक यात्री का किराया है 40। तो Metro को 256 यात्रियों से कुल कितना किराया प्राप्त होगा? तो बच्चों आपको एक यात्री का किराया बताया है, आपको सबका निकालना है। तो एक यात्री का किराया चालीस रुपये, कुल यात्री कितने हैं? 256। कुल किराया निकालने के लिए हम एक यात्री के किराए को कुल यात्रियों की संख्या से गुना करेंगे तो हमारा उत्तर आ जाएगा। बच्चों, जब किसी एक चीज़ के बारे में हमें बताया गया है और बहुत सारे का पूछा है तो हमें गुना करना होता है। ये हम पहले पढ़ चुके हैं। जैसे मान लो किसी एक पेंसिल की कीमत बता दी पाँच रुपये और पूछ लिया कि दस पेंसिल की कीमत बताओ, तो हम गुना करते हैं। एक की कीमत पता है और हमें उससे ज़्यादा की निकालनी है, एक से ज़्यादा की तो गुना करना होता है। इसी तरह यहाँ किराए की बात की गई है। अगर एक का किराया पता है तो हम 256 का भी निकाल सकते हैं। गुना करके एक का पता होना चाहिए, फिर हम कितना भी निकाल देंगे, गुना कर देंगे। अगर 256 की जगह आपसे बोला होता हज़ार यात्रियों का पता करो तो चालीस को हज़ार से गुना कर देते तो उसका उत्तर आ जाता। चलो अब करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। रोहन समयपुर बादली से अपने परिवार के आठ सदस्यों के साथ कुतुब मीनार जा रहा है। कितने सदस्य हैं? आठ। ध्यान से पढ़ते जाएँगे बच्चों। कुतुब मीनार से वे लोग लाल किला जाएँगे, उसके बाद वे Metro से ही समयपुर बादली वापस आएँगे। क्या आप बता सकते हो कि आठ लोगों को समयपुर बादली से कुतुब मीनार जाने, फिर कुतुब मीनार से लाल किला जाने तथा लाल किला से वापस घर पहुँचने में कुल कितना किराया खर्च करना होगा? किराया सूची का प्रयोग करें। तो देखो कितने लोग थे? आठ लोग थे। कहाँ से कहाँ गए? पहले समयपुर बादली से कुतुब मीनार, फिर कुतुब मीनार से लाल किला, फिर लाल किले से वापस वो समयपुर बादली आ गए। तो यहाँ से चलना शुरू किया और वापस यहीं पर आ गए। अब आगे इनका किराया लिखा गया है, कितना? साठ, चालीस और चालीस। तो बच्चों आप बताओ कि एक व्यक्ति का किराया कितना हो जाएगा? अगर एक का हमने निकाल लिया ना तो हम आठ का भी निकाल देंगे। अभी बात की हमने, गुना करना पड़ेगा, है ना? तो देखो एक व्यक्ति का कितना होगा, इसको, इसको और इसको जोड़ दो, एक व्यक्ति का किराया आ जाएगा। कितना? एक सौ चालीस रुपये। बस इसी को आपको शब्दों में लिख देना है। एक यात्री का कुल किराया साठ जमा चालीस जमा चालीस, एक सौ चालीस रुपये। अब कुल यात्री कितने हैं? आठ हैं। तो कुल किराया कैसे निकालेंगे? एक यात्री का एक सौ चालीस, आठ का निकालना है तो आठ से गुना, और फिर ये आ गया answer one thousand one hundred twenty, एक हज़ार एक सौ बीस रुपये। तो ये आपका फिफ्थ क्वेश्चन हो गया। तो ये थे बच्चों आपकी Worksheet के questions one, two, three, four and five. बच्चों क्या इन प्रश्नों को हल करने के कुछ और तरीके भी हो सकते हैं? क्या आप पता लगाएँगे? तो बच्चों अगर इन प्रश्नों को आप किसी और तरीके से हल कर सकते हैं तो आप उससे करके देखें। और आपको क्या काम करना है? अभ्यास के लिए अपनी कक्षा की गणित अभ्यास पुस्तिका में से पृष्ठ संख्या 78 और 79 भी कीजिए। कौन कौन सा पेज नंबर? 78 एंड 79। तो ये इसी से संबंधित होगा, आप उनको भी करें। बच्चों सारे प्रश्न पहले आप खुद करेंगे, जहाँ भाग करना है भाग करके देखेंगे। डायरेक्ट आंसर कोई भी बच्चा नहीं लिखेगा। आप जितने प्रश्न खुद करेंगे उतना अच्छा आप समझते जाएँगे।
उतना आपको पता लगता जाएगा कि कहाँ आपको भाग करना है, कहाँ गुना करना है। शुरू में एक दो बार गलती हो भी सकती है, लेकिन अगर आप खुद करते रहेंगे तो आपकी समझ और अच्छी होती जाएगी, आपको और अच्छे से समझ आएगा। तो बच्चों, आप ये सारा करेंगे। अब करते हैं अभिभावकों के लिए सुझाव। बच्चों से Metro में यात्रा करते हुए ध्यान रखने योग्य बातों पर बातचीत करें, जैसे दरवाजे से हटकर खड़े होना, पीली लाइन से दूर खड़े होना, Metro में दिए गए निर्देश निर्देशों को सुनना व उनका पालन करना आदि। तो बच्चों, जब भी आप Metro में यात्रा करें तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी होती है। आपको वहाँ इधर उधर भागना नहीं होता, दरवाजे से दूर खड़े होना होता है और Metro में आपको समय समय पर निर्देश मिलते रहते हैं, उनका ध्यान रखना, इधर उधर कूड़ा ना फैलाना, सफाई रखना। और कोविड के समय तो और भी बहुत सारी सावधानियाँ हैं जो हमने यहाँ शुरू में पढ़ी भी थी। अंशु ने दादा दादी को अखबार से पढ़कर सुनाई थी। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए। तो बच्चों, आप कीजिए अपनी Worksheet और अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर सेंड कीजिए। Thank you बच्चों, have a nice day and take care.